वानिज्य मंत्राली की विदेश व्यापार इकाई TGFT एक जनवरी 2014 के बाद से अब तक अपडेट नहीं किये गई इक सभी आयातक निर्यातक कोड IEC को निश्क्रिय करने की प्रक्रिया शुरू करने जा रही है ये प्रक्रिया 6 दिसंबर 2021 से प्रभावी होगी ये एक ऐसा कदम है जो देश में वास्तविक वैपारियों की वास्तविक संख्या जानने में मदद करेगा DGFT की तरफ से जारी एक नोटिस के मुताबिक अपडेट नहीं किये गए इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड को 6 दिसंबर से निश्क्रिय करना शुरू कर देगा उसने सभी IEC दारकों को ये सुनिश्चित करने को कहा था कि अपरेल जून 2021 के दोरान उनके कोड में दर्ज जानकारिया अपडेट कर दी जाएं वैसे IEC को अभी 5 दिसंबर तक अपडेट किया जा सकता है इस समय तक भी अपडेट नहीं किये जा सके IEC को निश्क्रिय कर दिया जाएगा भारत में आयात या निर्यात गतिवीदी से जुड़े किसी भी व्यक्ति के लिए IEC रखना जरूरी है उसके बगेर ना तो आयात किया जा सकता है और नहीं किसी तरह का निर्यात हाला कि 6 दिसंबर के बाद निश्क्रिय हो जानने वाले IEC को भी आयातक या निर्यातक DGFT की वेबसाइट के जरिए फिर से सक्रिय कर सकते हैं लेकिन उसके लिए उन्हें समबंदित सूचनाओं को अपडेट करना होगा उद्योग जगत का मानना है कि DGFT के इस कदम से देश में सक्रिय आयातको एवं निर्यातको की सही संख्या का पता लगाने में मदद मिलेगी IEC प्राप्त करने वाली फर्म में प्रोप्राइटर्शिप, पार्टनर्शिप, LLP, Limited Company, Trust and Society शामील है GST की शुरुआत के बाद IEC नंबर वान फर्म के पैन के समान है पिछले हफ़ते केंद्रिय वानिज्य एवं उद्योग मंत्री प्यूश गोईल ने कहा तकी बारती अर्थ विवस्ता के सभी शेतरों में उच्छाल देखा जा रहा है और देश, वस्तूओं और सेवाओं के निर्यात के मामले में एतिहासिक उचाएं की और अग्रसर है भारत मार्च में समाप्त होने वाले वितवर्ष में 400 अरब डॉलर के वस्तूओं के निर्यात के लक्षे को हासिल कर लेगा